हे दोस्तों स्वागत आप सब का मैं हो रहा हूं रहा हूं एक डिजिटल मार्केटिंग है एक्सपर्ट मोटिवेशन स्पिकर फाउंडर ओफॉक्स बड़ेस्टिशन डॉट कॉम आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कर सकते हैं मैं आज आपको completely step by step एक Google Ads का first campaign बनाना सेखाऊंगा जिसके बाद आप भी अपना Google Ads campaign बना सकते हैं अपना business promotion कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको भी Google Ads का first campaign बनाना सीखना है तो आप मेरे इस tutorial को अंतक जरूर देखेगा और अगर आपको ऐसे वीडियो से लगातार देखने हैं अगर आपको डिजिटल मार्केटिंग सीखनी है डिजिटल मार्केटिंग तुटोरियल से लगातार देखने हैं तो चैनल अभी subscribe कर लिजएगा नीचे दो आपको red button का subscribe बटन दिखरा पर क्लिक कर लिजएगा और साथी साथ तो बैल आइकन का बटन आएगा उस पर भी प्रेस कर लिजएगा ताकि आपको नई वीडियो के notification मिलते रहें और आप ऐसे में साथ डिजिटल मार्केटिंग सीखते रहें अपने बिजनस को ग्रोग करते रहें तो चली दोस्तो आप बनाते हैं गूगल एडवर का एक बैस्ट और एडवांस टागेटिंग जिससे आप अपने बिजनस को प्रमोट कर सकते हैं दोस्तो अगर आपको गूगल एडवर का करने बिजनस को आपके बाद के सामने बात रहें गूगल एडवर के आपको इसमें का सारे यहां पर देकि सेठिंग भी आपको दिख रही है और काफी सारे उपरस भी आपको यहां पे काफी सारे options देख रहे हैं लेकिन अगर आपको कुछ भी आपको नहीं आता और आपको सिर्फ एक campaign बनाना है आपके business promotion करने के लिए तो आपको यहां पे सबसे पहले all campaigns पे click कर देना इस पे आपको कुछ भी नहीं देखना है यहां पे आपको जो है all campaigns का option देख रहा है all campaigns पे आपको जो है click कर देना है all campaigns पे आप जैसे click करेंगे देखिए दोस्तों यहां पे आपको एक plus का button देख रहा है plus के button पे आपको click कर देना है यह नीचे जो आप देख रहे हैं यह नीचे already जो canvas बने हुए है उनका data जो है आपको य न्यूज बदर से नियुन का बर्त वाद सबम mésके और सब्सक्राइब करणा है अगर आपको समय्पीनि धर करना यह फेड़ियर वाला साने aufन now is a good effect B अगर अगर है को से आपuledॉट करना के आप से लिस्टेर्वीन है cond कर चाहिए और यहां यह तौ यह यह 캐ंपञे बना सकते हैं अगर आपको प्रायंब किर बैंट करना है तो इस कोज़ेंक करना है और आपको इनका का गोल करना है तो आप यहां पे उसके according भी select कर सकते हैं लेकिन मैं आपको सबसे पहले एक sales वाला बना के बता देता हूं तो आप सबसे पहले sales पे click करेंगे sales पे click करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आपको जो है 5 options और दिखाई दे रहे हैं इनमें अलग अलग तरीके से आप जो है ad campus बना सकते हैं अगर आपको search वाला दिखाई दे रहा है search वाले में वह ads campaign आते हैं जिसमें आप कुछ भी Google पे search करेंगे और वहाँ पे जो नीचे आपको आड दिखाई देता है उसको बोलते हैं search ad उसके बाद 200 display ad उसको बोलते हैं जिसमें आपको काफी सारी websites के अंदर जाते हैं और काफी सारी websites के अंदर जाने के बाद आपको image दिखाई देती है वसी इमिजिस में किसी company की information वहाँ पर प्राइज और product दिखाई देते हैं उसको बोलते है इसके बाद shopping ads भी आपको Google में दिखाई देते हैं वीडियो ads वह आते हैं जो आपको YouTube के अंदर skip ad या फिर आपको YouTube के अंदर कोई भी ad दिखाई देता है वो वीडियो ad होता है smart ad campaign जो होता है न्यू आया जो Google Maps या फिर और भी बहुत सारी जगे जो है smart campaigns आप चला सकते हैं लेकिन आप भी मैं आपको एक search वाला ad campaign बना के बता देता है search पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहां पर आपको select करना है कि आपको किस पर आपको टागेट करना है आपका goal क्या है आपको यहां पर website पर विजिटर्स चाहिए फोन कोल चाहिए इस्टोर विजिट्स चाहिए यह क्या चाहिए तो हम सबसे पहले यहां पर website विजिट पे जो है क्लिक कर देता है वेबसाइट विजिट पे क्लिक करने के बाद आपको जो है यहां पर अपनी वेबसाइट का तो आप campaign name अपने according रख सकते हैं जो भी आपको campaign रखना है वह आप अपने according रख सकते हैं campaign name से आपका जो भी campaign से उसको आप easily ढूंड सकते हैं इसलिए आपको यहाँ पर campaign name रखना पड़ता है उसके बाद दोसों आपको आपको यहाँ रखना है तो आपको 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 क्लिक करना है अगर आपको कोई भी डेश्ट सलक्ट नहीं करनी तो आप यहां पर उसको ऐसे ही छोड़ सकते हैं उसके बाद जो आपको दो options और दिख रहे हैं इन में से आपको कुछ नहीं करना है basically उसके बाद आपको target and audience आपको दिखाई दे रही है target and audience में आपको जो है आपकी locations मैंने आ तो अपना जो भी location है वो आप यहां पर देखिए इस तरह से आप search करके आप सिर्फ एक city को भी आप यहां से easily target कर सकते हैं और उसके बाद जो है आपको यहां पर language का option दिख रहा है language के option में आप अपने according language memb Joe's comment लैंग्विज में आपको जो है आपका campaign logo को दिखा नग्रे इंग्ली में दिखाना है तो यहां पर link रवक्त कर सकते हैं अगर आपको Hindi wali audience को भी अपना दिखाना एट तो आप Hindi वाली भी language यहाँ पर select कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों मैंने आपको बुला थे कि आपको एक audience जो है आपको select करनी है किस audience को आपको target करना है तो यहाँ पर आपको जो है audience का option दिख रहा है audience की आपको काफी सारे options यहां पर मिल जाते हैं जिसके according जो है आपको target अपर अपनी audience को कर सकते हैं यहाँ पर search है या अगर आप audience target नहीं कर रहे हैं तो आप यहां पर इसको जो है recommendation पर ही छोड़ देंगे अगला जो है budget and bidding budget and bidding में दोस्तों मैंने आपको बताया था कि आपको एक budget पर fix करना है उस budget के according या आपको जो है आपका benefit आप बड़ा सकते हैं अगर आपको 500 रुपर आपने बजट रखा है और आप कोई campaign चला रहे हैं तो आप यहां पे 25 सकते हैं यह फिर अपने अकॉर्डिंग जितना भी आप जो है गूगल एड्स को देना चाहते है अपना प्रमोट करने के लिए उसके अकॉर्डिंग आपको दिख रहा है इस पत्चीस रुपए से ज्यादा जो है आपसे गूगल यहां पर चार्ज नहीं लेगा बस पत्चीस और मॉर ऑप्षण का आपको दिख रहा है आपको है धिखहते हैं कनवर्जन rozpcol और CO से आपको लीड मिली कितने लोग आपकी आडड पर आया ते वह तो सारे सीजिएंट अब्सक्जिए करश कशना कॉर्ण के अंदर होता है कि आपको कौन- Feel तो आपको कौन कौन से दिन अपना एड चलाना है उसके आप यहां से जो अपना डे सलेक्ट कर सकते हैं एड सेडूल आप कर सकते हैं उसके बाद आपको एड रोटेशन दिख रहा है एड रोटेशन यानि कि आपको एक ही आड कितनी बार लोगों को दिखाना है तो उसमें आ ठीक है दोस्तों उसके बाद आपको नीची चलना एड एक्स्टेंशन एड एक्स्टेंशन में वो सारे चीज़े आती हैं जो आप अपने एड में कुछ एक्स्टा शू करना चाहते हैं एक्स्टा आप अपने एड के साथ जो है लोगों को दिखाना चाहते हैं अगर आप चा की अंदर आपको नमबर भी लगा सकते हैं आप यहां पर कॉल एक्सेंचिंशन आप यहां करेंगे आप अपनी कंट्री से आप हैं औरट्री यहां से सलकते से ग्जानी के बाद इंडिया किया और यहां से फिर ऐत् confined फोन नंबर जो भी आपका फोन नंबर है वो आप यहां से लगा के आप सेव चेंज पे क्लिक कर सकते हैं सेव चेंज पे आप जैसे क्लिक करेंगे आपका जो है यहां से जो है नंबर भी लग जाएगा उसके बाद जो है आपका नंबर आपके आड में जो है शोने लग जाए उसके बाद आपको यह सारा काम complete होने के बाद save and continue कर देना save and continue करने के बाद दोस्तों अब आता है आपके सामने ad group ad group के अंदर आपको जो है अपना ad आपको बनाना है ad group के अंदर आपको keywords भी लगाना है कि कौन-कौन से keywords पे जो आपका business आपको target करना मैंने आपको पहले बोला था कि आपको जो अफके keywords में decide करने है किन ki keywords को जो हापको target करना है तो आप अपने business के जो भी keywords हैं वो यहाँ पे आप लगा सकते हैं जैसे कि मेरा digital marketing से related то मै यहां पर digital marketing madam service लिक देता हूं थो आपका जो भी business है उससरे related आप यहां पर keywords ले सकते हैं और आप अपने keywords को जो है यहां से target कर सकते हैं देखिए पहला हो गया digital marketing और दूसरा अगर आप चाहें तो और यहां पर जो है अपने keywords add कर सकते हैं देखिए इस तरह से और digital marketing wepadking in jaipura यह कहीं ही भी आप जो भी आपके keywords हैं वो आप यहां पर select कर सकते हैं अगर नहीं सपड़ा है तो आप यहां पर सीड़ा अपना जो है जैसे digital marketing यहां से ले सकते है copy करेए और यहां पर पेश्ट करते हेएЙ आपके आपको बहुत सारे keywords आजाएंगे तो आप उसके according भी यहां से आप keywords ले सकते हैं या फिर आपकी जो भी website उस website के according भी यहां से आपको keywords automatically मिल जाएंगे जैसे digital marketing और क्या क्या सर्च होते है online marketing होता है digital marketing agency होता है digital marketing companies होता इंटरनेंट marketing होता है इस तरह से जो आप अपनी keywords यहां पर लगा सकते हैं keywords लगाने के बाद दोस्तों आपका keywords का काम भी complete हो गया उसके बाद आपको यहां से save and continue कर देना save and continue करने के बाद अब आपको जो है last इसके बाद दोस्तों आपको headline first लिखनी headline first में जो भी आपका service है main services आपको लगानी है जैसे digital marketing में लिखा ठीक है यह आपका headline first हो गया फिर digital marketing within आपको उसके बाद आपको headline second में जो है आपको कोई एक offer देना है इस तरह से देखे दोस्तों आपको second वाली headline में आपको एक अच्छा सा offer आपको देना है headline third में आप जो है अपनी company का नाम लिख सकते हैं जो भी आपकी company का नाम है वो आप headline third में लिख सकते हैं इस त दोस्तों मैंने आप यहां पर सारे जो words है वो capital में कर दिये हैं तो आप चाहें तो यहां पर आप small or capital आप अपने according कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों इस तरह से जो है आपको एड़ बनाना है first वाली headline में जो है आपको क्या कर रहा है first वाली headline में जिससे सबसे ज़दा सर्च दिजितल मार्केटिंग लिखना है उसके बाद आपको दूसरी headline में आपको एक बड़ी ऐसा offer देना है और तीसरी headline में आपको आपकी company का name लिख देना है उसके बाद दूस्तों आपको description में आपको जो है यहां पर जो भी आपने headline first headline second में लिखा है उसके बारे में थोड़ा आपको detail wise बरताना है digital marketing services like in जापूर इस तरह से इन जापूर या फिर यहां पर लिख सकते हो आप we are we are providing ऐसे कुछ आप जो भी आप अपने according लिखना चाहे वो जो है we are providing digital marketing services in जापूर under 10,000 only इस तरह से जो आपको जो है लिख देना एक बड़ियासा ad format आपको यहां पर बनाना है और इस तरह से आपको ad बना कि जो है आपको यहां पर save and continue कर देना है save and continue करने के बाद दोस्तो अभी आपका यहां पर जो है complete ad बन गया है दोस्तो अब यहां से आप आसानी से अपना budget आइड कर सकते हैं यहां पर आप देख सकते हैं अब बना सकते हैं और first campaign बना के आप अपने business को promote यहां से कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों अगर आपको इसके बारे में ज्यादा डेटा चाहिए तो आप यहां पर Google Ads पर क्लिक करिए Google Ads पर क्लिक करने के बाद आपको कौन सा campaign आपका बन रहा है कौन सा campaign चल रहा हूँ सारी detail आपको यहां पर दिख जाएगी देखिए इस तरह से आपको पूरा data यहां पर show होता है कि कौन सा campaign आपका बना हुआ है कौन सा campaign आपका चल रहा है तो यह सारा data आपको यहां से मिलने लग जाएगा जब आपका campaign रन हो जाता है तो सबसे पहले आप अपना campaign बना के अपना payment कर सकते हैं और payment करने के बाद आप अपना ad कैसे run कर सकते हैं तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज का मेरा वीडियो जो है आपको अच्छा लगा होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक बटन जरूर प्रस कर दीजेगा दोस्तों मुझे आपके support की जरूरत है अगर आप मुझे support करेंगे अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए digital marketing tutorials और digital marketing videos ऐसे लगा ताट डालता रहूं तो आपको मुझे support करना पड़ेगा आप मेरे जो videos हैं उनको share जरूर करिएगा आप अपने whatsapp group और facebook group पे आप अपने family और friends को मेरा video जरूर share कर दोस्तों अगर आपको Google Ads से related कोई सवाल जवाप है तो आप मुझे comments box में नीचे लिख सकते हैं आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई information के साथ दोस्तों वीडियोज लगातार तेकने के लिए चैनल सब्सक्राइब करने के लिए आप सबी का बहुत बहुत धनेवाद दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई information के साथ तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों जैहें